नमस्ते, मैं हूं आपके साथ गायत्री शर्मा। कोरोना का खतरा अभी टला नहीं है, इसलिए मास्क पहनना बेहद जरूरी है। News18 भी आपसे अपील करता है कि आप मास्क जरूर पहने। पीएम ने भी कहा है कि कोरोना से लड़ाई में मास्क ही हथियार है, इसलिए नेताओं से भी अपील है कि वो अपनी सभाओं में और रैलियों में मास्क पहने और लोगों से भी मास्क पहनने की अपील करें। और इस बीच एक बड़ी खबर आपको बता दें, बड़ी खबर Mumbai से। maharashtra में पूर्व कमिश्नर param bir singh की चिट्ठी बम से उठे राजनीतिक भूचाल के बाद आज मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने शाम 4:30 बजे बुलाई है अहम बैठक। इस बैठक में बदले राजनीतिक हालात पर चर्चा की जाएगी। param bir singh की चिट्ठी बम के बाद से गृह मंत्री anil deshmukh की कुर्सी पर तलवार लटकी हुई है। कल sharad pawar भी कह चुके हैं कि anil deshmukh के मामले पर अंतिम फैसला uddhav thackeray ही करेंगे। इस बीच जो बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है वो ये भी कि इस बदले हालात पर बीती रात कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं की अहम बैठक हुई। यह बैठक करीब 2 घंटे तक चली और बताया जा रहा है कि राजनीतिक संकट पर कांग्रेस हाई कमान ने रिपोर्ट मांगी है। तो ये बड़ी जानकारी, शाम 4:30 बजे उद्धव ठाकरे ने बैठक बुलाई है, तो वहीं कांग्रेस की भी बैठक होगी। कांग्रेस में भी मंथन हुआ है, कल भी मंथन हुआ और इस सब के बीच अब आला कमान ने कांग्रेस से रिपोर्ट मांग ली है। तो एक तरफ उद्धव ठाकरे की तरफ से बैठक बुलाई गई है, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस भी कर रही है मंथन के आगे आखिर किस तरीके का रुख अपनाया जाए। हालांकि कल sharad pawar के घर पर कमलनाथ, जो कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री भी, वो पहुंचे थे sharad pawar से मिलने के लिए, बातचीत हुई थी। और इसके साथ ही शिवसेना के प्रवक्ता और राज्यसभा सांसद संजय राउत भी पहुंचे थे मिलने के लिए। उन तमाम मंथनों के दौर के बाद आज उद्धव ठाकरे ने बैठक बुलाई है, तो वहीं कांग्रेस आलाकमान ने मांगी है रिपोर्ट। और इस वक्त हमारे साथ हमारे दो सहयोगी जुड़ चुके हैं। अभिषेक पांडे हमारे साथ Mumbai से, जो कि anil deshmukh के घर के बाहर मौजूद है, और नीरज कुमार दिल्ली से sharad pawar के घर के बाहर मौजूद है। सबसे पहले अभिषेक, आपके पास आते हुए उद्धव ठाकरे ने जो 4:30 बजे बैठक बुलाई है उसको लेकर क्या अपडेट मिल पा रहा है?
देखिए, उद्धव ठाकरे ने जो बैठक बुलाई है उसमें साफ तौर पर यह है कि राज्य के भीतर जिस तरीके से संवैधानिक घटनाक्रम बदला है, एक सीनियर आईपीएस अधिकारी द्वारा इस तरीके का गृहमंत्री के ऊपर आरोप लगाया जाना और उसके बाद ये कहा जाना कि इस पूरे मामले की जांच की जाएगी, जांच का दायरा क्या होगा, किससे जांच कराई जा सकती है और आने वाले समय में राज्य के भीतर किस तरीके के बदलाव हो सकते हैं और संवैधानिक तौर पर उसका क्या नुकसान और फायदा हो सकता है, इन सारी चीजों को जानने के लिए आज मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने 4:30 बजे एक महत्वपूर्ण बैठक बुलाई है। वहीं दूसरी तरफ कल देर रात में कांग्रेस के 3 सीनियर नेता maharashtra के अशोक चौहान, बाला साहब थोराट और नाना पटोले, तीनों लोगों ने maharashtra के प्रभारी एचके पाटिल के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग बैठक की है। 2 घंटे तक बैठक चली है और उसमें राज्य के राजनीतिक हालात पर चर्चा हुई है, क्योंकि आला कमान ने maharashtra को लेकर के रिपोर्ट मंगाई है। जिस तरीके की चीजें चल रही हैं उससे आने वाले समय में खास करके दो चुनाव सामने हैं, क्या राजनीतिक फायदा और नुकसान हो सकता है करप्शन को लेकर, इन सारी चीजों को लेकर के बातचीत करने के लिए कल एक बड़ी बैठक हुई है। उसके बाद रिपोर्ट तलब करने के लिए कहा है। साथ ही साथ आज की महत्वपूर्ण बैठक है। हालांकि अभी जो संभावनाएं बन रही हैं, हो सकता है कि एनसीपी के भी सीनियर नेताओं की आज Mumbai में बैठक हो। एनसीपी के सीनियर नेता वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से भी जुड़ सकते हैं, जिसमें वो आने वाली रणनीति पर चर्चा करेंगे, खास करके anil deshmukh को लेकर के।
ठीक है अभिषेक, लौट रहे हैं आपके पास, दिल्ली में नीरज भी मौजूद हैं।